हाई गाईज फेलकुम बैक टू माई चैनल आईम केवी आज मैं आपके लिए लिखके आई हूँ यह लोवर बॉड़ी पार्ट का वर्काउट आई नो दिवाली का टाइम था सबने चीट किया है सबका गेन हुआ है तो मैंने भी किया है तो मेरे साथ साथ आप वापीस से फि और मैट और आप अपना वकाउट कर सकते हो इस वकाउट के साथ साथ अपनी डाइट पर द्यान देना क्यारी डेफिसिट के साथ आपकी लोगर बॉड़ी पार्ट के साथ पुरी बॉड़ी का फाट काम होगा पर एक्सिसाइज चो मैं बताने वाली हूँ उसे अपने रू अगले हफते आप अपना टागेट बढ़ा दीजे कि एक हफता मैं पंदरा से अठारा रैप करूंगा या करूंगी ऐसे अपना हर अपते अपना रैप्स बढ़ाते रहना ताकि आपका फिटनेस लेवल में चेंज देखे आपको आपका स्रेंट लेवल भी बढ़े इसके कम पांच नहीं तो चार तीन जैसे आपका फिटनेस लेवल करें वैसे करिए पर हब हर अपते इसे बड़ा-बड़ा के राउंड भी आप पांच तक जरूर ले जाना मैक्सिमम जितना कर सकते हो करो उतना आपका फाइदा रहेगा सो फर्स रिक्स आइस आपकी रहेगी मार आपका एक काउंट होगा तो ऐसे आपको 10 से 12 रैप या 15 रैप जितने होए उतने आपको कम्प्लीट करने हो लाइक मार्च पास भी कर सकते हो तो भी कर सूपर ज़ाज आपको ठीक लगे यह होगी आपकी फ़र्स एकसाइज और राउंड रहेंगे फोर तो फाइव सेकेंड आपका इस तरह सापको प्लैंक पोजिशन लेनी है एक पहर आगे दूसरा पहर आगे हाथ चोड़ने है वापिस रखने है तूसरा पहर पीछे पहर पीछे पहर पीछे एक हो गया वापिस इसके भी दसे बारह रैप रखोगे चार पांच बहुत चीच रहे है पांच रैप में आपको बैसल जाएगा करें लोगे गड़ा इस तरह से आपको यह और को और आप चाहों तो ब्रेक भी लेसकते हूँ हर से आप कर रहे हो कि तो आप हरे किसे तक बार तो थोड़ा सब रेक लूँगी तब तक मैं आपको कुछ एक प्रोड़क्ट का मैं इंट्रोड़क्शन दूँगी जो आपको अपने रूटीन में आट करना है जिससे आपके वक आउट से दबल विसल्टाइगे यह है अलो गार्सीनिया जूस भाइ कपीवा कपीवा इस वे अटम भी हो चुका है उसके बाद मैं अपना रिव्यू शेयर कर रही हूँ अलो गार्सीनिया जूस का तो आप इसे डेली लाइफ में भी यूस कर सकते हो कुछ भी साइट नहीं होता है इसको अपने रूटीन में आट करना है और क्यों आट करना है से क्या फाइदे है आप आपका मेटवालिजम फास्ट रहेगा आपके बॉड़ी के टॉक्सिंस रिमूव होएं जिससे आपकी बॉड़ी का पाट लॉस जल्दी होगा आपकी बॉड़ी का स्टबबन पाट कम करने बहुत है अगर आपको जिद्धी फाट होता है जो कम नहीं होता थक जाते हो कितन वरकाट करतों नहीं होता है इससे आप एड़ करेए इससे बहुत रिजल्ट हैंगे आपकी शूर क्रेविंग दूर करेगा साथ ही में आपका अपटाइट कम करेगा जिससे एम घाएट लेते तो काप्स कम लेते तो में बार बाबा भूख लगते है चोटे-चोटे मील्स क यह बाटर में डालोगे और तेस बिल्ए हनी शॉल्ट भी एड़ कर सकते हो उसे खाली प्रेट लेना है खाली प्रेट लेने से ही आपको अपनी वोड़ी में रिजल्ट मिलेंगे लिए कि पाऊंगे और इसका पर्चिस लिंक में आप कर दूँगी आप डिस्कीप्शन में च देखिए वो नॉर्मल स्कॉर्ट से बहुत ईजी लग सकते हैं आपके सुमो स्कॉर्स तो हम इसमें पल्सिस करेंगे सुमो स्कॉर्ट पल्सिस कैसे करने आपको पाइप के बात वापिस उपर आना है दन अगेन वान टू पाइप फिर इपर ठीक है कर दो फिर बान 2-3-4-5 आपका 3 ओओ है है चार वान 2-3-4-5 पाझ वान 2-3-4-5! 6, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 9, last, 1, 2, 3, 4, 5, 10. So, 10-12, you have to do this, it's difficult, but you will get it, you will get it, it will get it, it will get it, it will get it, it will get it, so you will increase your changes, like this. Fourth exercise is our lunges. In the lunges, you will do the front and back, and you will do the back of your glutes, so you will do the back lunges, like this. Go on. ऐसे हो आपी, और लगे, दो होँ, तो होँ, टो होँ, खीक ए, तो, तो, पी, यह मोर इफेक्टिव होते है, ओर करके देखू, you will feel the difference. 5, 10-12, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10. 10 10 4 exercise अब हमारा जो 5th exercise है इसमाँ बटरफ्लाय करेंगे यह आपको यह ज्यादा कर सकते हो तो जितना जादा कर हो से करें 5 2 इसे आप एक काम करिये सेकंड के साफ से करिये तो आप 30-40 सेकंड करिये ठीक है इस तरह आपको करना है एंड इसके बाद मैं आपको बताऊंगे 6 exercise 6 exercise आप क्या करोगे यहाँ पर आजाओ वाल का सपोर्ट लोगे यहाँ पर थोड़ा सा हाँ वाल का सपोर्ट लोगे और इस तरह से आप स्कॉर्ट होल्ड करोगे यह भी आप सेकंड के साफ कर लीजे बहुत अच्छा रहेगा अच्छा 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 हर अपने मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन चाहिए तो बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए थैंक्यू सो मुच गाइस अच्छा स्टेए पर्णाव पर्णाव क्या जदो अच्छा जबए पर्णाव क्या पर्णाव विए झाल